आज का जो हमारा टॉपिक है वो है discovery of proton, study of anode rays. क्योंकि जो एटम है वो है आपका इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल। न्यूट्रल का क्या मतलब होता है? जिस पर कोई चार्ज ना हो उसे हम कहते हैं न्यूट्रल। या आप ये कह सकते हो जिसमें पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज दोनों ही बिल्कुल बराबर मात्रा में प्रेजेंट हो उसे भी हम क्या कहते हैं? न्यूट्रल ही कहते हैं। कल जो हमने स्टडी करी थी उसमें हमने ये कहा था कि जो कैथोड रेज हैं उसमें जो माइन्यूट पार्टिकल, जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स प्रेजेंट हैं उनको हमने कहा था इलेक्ट्रॉन। और इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कैसा होता है? नेगेटिव। और अभी हमने ये बात कही है कि एटम न्यूट्रल होता है, मतलब कोई चार्ज नहीं होता। अगर एटम में केवल इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होंगे तब तो उस पर नेगेटिव ही चार्ज होगा, लेकिन अगर हम एटम को न्यूट्रल कह रहे हैं तो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन के साथ साथ यहाँ पर एक पॉजिटिवली चार्ज्ड पार्टिकल भी प्रेजेंट है एटम के अंदर। तो इस एटम की स्टडी के लिए गोल्डस्टीन ने एक्सपेरिमेंट किए। तो आपको एपरेटस दिखाई दे रहा है यहाँ पर, वही आपका जो जे जे थॉम्सन ने लिया था। तो यहाँ पर देखिए ये डिस्चार्ज ट्यूब है एक आपकी। डिस्चार्ज ट्यूब वो ट्यूब होती है, ग्लास ट्यूब होती है जिसमें गैसेस की प्रॉपर्टीज़ के बारे में स्टडी किया जाता है। दो इलेक्ट्रोड्स हैं मेटल के, ठीक है, एक कैथोड है और एक एनोड है। एनोड वो मेटल होगा जो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ा हुआ है, यह आपने बात ध्यान रखनी है, हमेशा ही काम आएगी, ठीक है। और कैथोड कौन सा होगा? जो बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जुड़ा हुआ है। आपने कैथोड को किस फॉर्म में लेना है? परफोरेटेड की फॉर्म में। परफोरेटेड का मतलब होता है जिसके आर पार जाया जा सके। यहाँ पर आप देखिए आपको कैथोड में कुछ येलो कलर के होल्स दिखाई दे रहे हैं, ये होल्स हैं ताकि अगर कोई रेज आए तो इसके पार जा सके, ठीक है। इसके साथ साथ जो ये आपका कैथोड है, इसके जो पीछे की स्क्रीन है इसको हमने जिंक सल्फाइड से कवर कर रखा है, जेड एन एस से, ताकि जेड एन एस से अगर कोई पार्टिकल टकराए तो हमें पता लग जाए, क्योंकि जिंक सल्फाइड एक फ्लोरोसेंट सब्सटेंस है। इस पे जब भी कोई चीज़ टकराती है तो ये एक, अ, स्पॉट प्रोड्यूस करता है चमकता हुआ, तो पता लग जाता है भाई इस पे कुछ टकरा रहा है। और साथ में इसके अंदर क्या लेनी है, एक गैस लेनी है आपने एट लो प्रेशर।
चलिए अब एक्सपेरिमेंट स्टार्ट करते हैं। तो जब हम हाई वोल्टेज अप्लाई करेंगे तो कैथोड रेज प्रोड्यूस होंगे, ठीक है। कैथोड से कुछ रेज निकलेंगी जिसे हम कैथोड रेज करें कहेंगे। ये हमने कल किया था। ये कैथोड रेज क्या करती हैं, जो गैसियस पार्टिकल्स प्रेजेंट हैं डिस्चार्ज ट्यूब के अंदर उस पर टकराते हैं। मान लीजिए ये आपका गैस का पार्टिकल है, ठीक है, इस पर टकराया, कौन टकराया? इलेक्ट्रॉन, जो कि कहाँ प्रेजेंट है? कैथोड रेज में। तो ये क्या करेगा, इस एटम में से इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट कर देगा, निकाल देगा इलेक्ट्रॉन, ठीक है। देखो इस पर कोई चार्ज नहीं था इस एटम पर, लेकिन जैसे ही इसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकला तो एक पार्टिकल बना जिस पे कैसा चार्ज था, पॉजिटिव, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, जो ये आपका डिस्चार्ज ट्यूब है इससे पार्टिकल्स प्रोड्यूस हुए जिन पे कैसा चार्ज था, पॉजिटिव चार्ज था। और ये जो पॉजिटिव चार्ज थे पार्टिकल, ये किसकी तरफ मूव करेंगे फिर, कैथोड की तरफ। क्यों? क्योंकि कैथोड पे कैसा चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है। और इनके होल से होते हुए ये टकराएँगे इस फ्लोरोसेंट स्क्रीन पर, और रेड ग्लो, रेड ग्लो का मतलब लाल चमक उत्पन्न होगी यहाँ पर कि हाँ भाई यहाँ पर कुछ टकराया है। इन्हीं रेज को हमने नाम दिया, कौन सी रेज, एनोड रेज, जिन पे क्या प्रेजेंट है, कैसा चार्ज है, जिन पे पॉजिटिव चार्ज है। एनोड से नहीं प्रोड्यूस हो रही है। जैसे हमने कैथोड रेज जो नाम दिया था वो क्यों दिया था, क्योंकि रेज कैथोड से प्रोड्यूस हो रही थी। नहीं, एनोड रेज तो हमने इसलिए इसका नाम दिया कि ये ऐसे अपीयर हो रही हैं कि एनोड से आ रही हैं, लेकिन ये प्रोड्यूस तो डिस्चार्ज ट्यूब में ही हो रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इसकी डिस्क्रिप्शन लिखी हुई है बड़ी इजी लैंग्वेज में, तो आप पढ़ सकते हो, जो मैंने यहाँ पर बताया है वही इसमें लिखा हुआ है। अब डिस्कस करते हैं हम इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में। Properties of anode rays, they travel in straight line. जैसे हमने कैथोड रेज में किया था, हमने आगे एक ऑब्जेक्ट रख दी थी, उसकी शेडो बन गई थी, वैसी शेडो इस केस में भी बनेगी, लेकिन जो इनकी स्पीड होती है वो कैथोड रेज से बहुत ही कम होती है। ओके, सेकंड पॉइंट है they are made up of material particles. Material particles वो पार्टिकल्स होते हैं जिनका मास होता है, ठीक है, जिनका इम्पैक्ट होता है किसी दूसरी ऑब्जेक्ट पे, ठीक है। तो these are made up of material particles. Third point है they have positive charge. जब हम इन रेज को, एनोड रेज को जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड में से अप्लाई करते हैं, मतलब दो प्लेट अगर हम लगा दें, एक पे चार्ज हो पॉजिटिव और एक पे चार्ज हो नेगेटिव, तो ये जो एनोड रेज हैं किसकी तरफ मुड़ जाती हैं, नेगेटिव प्लेट की तरफ। इससे क्या पता चलता है इन पे चार्ज कैसा है, positive, because opposite attracts. Opposite charge क्या करते हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। उसके बाद जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ई बाई एम वैल्यू, जो हमने इलेक्ट्रॉन के केस में भी निकाली थी। ई क्या है, पार्टिकल पे चार्ज, और एम क्या है, उस, उसका mass. Depend upon the nature of gas, कि आपने गैस कौन सी ली है डिस्चार्ज ट्यूब के अंदर, हाइड्रोजन ली है, ऑक्सीजन ली है, नाइट्रोजन गैस ली है, कौन सी ली है, ठीक है, क्योंकि हर गैस का मास अलग-अलग होगा। अगर हर गैस का मास अलग-अलग होगा तो ई बाई एम की वैल्यू भी कैसी आएगी, अलग अलग आएगी। ओके, आप बात करते हैं जो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स जो भी इसमें प्रोड्यूस होंगे उन पे वन पॉजिटिव चार्ज हो सकता है, टू पॉजिटिव चार्ज हो सकता है और थ्री पॉजिटिव चार्ज हो सकता है। ये डिपेंड करता है कि आपके जो गैसियस एटम्स हैं उसमें से कितने इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हुए हैं, ठीक है। जो पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है ना, जिससे एनोड रेज बनी है, तो इस पे चार्ज हो सकता है, वन प्लस हो सकता है, टू प्लस हो सकता है, थ्री प्लस हो सकता है, ठीक है। जैसे मान लो ये एटम है, इस पे एक प्लस है, एक बार और कैथोड रेज टकरा गई, इसमें से एक इलेक्ट्रॉन और निकल गया, ठीक है। तो अब ये एक प्लस नहीं होगा, इस पे कितना होगा, टू प्लस। जब एक इलेक्ट्रॉन कैथोड रेज फिर टकराएगी, फिर एक इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होगा, तो फिर एक और पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। कहने का मतलब है अगर इलेक्ट्रॉन निकलता है तो एक पॉजिटिव चार्ज जरूर आता है। <clears throat> पार्ट, ये हमने पहले कर लिया था, the mass of positively charge particle is different for different gases. जब हम इसमें लेते हैं हाइड्रोजन गैस, डिस्चार्ज ट्यूब में क्या लेते हैं जब हम हाइड्रोजन गैस, तो जो पार्टिकल का जो मास आता है वो आता है कम से कम, ठीक है। When hydrogen gas is taken in discharge tube, lightest, lightest का मतलब होता है सबसे हल्का पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल उत्पन्न होता है जिसका उतना ही चार्ज था जो किस पे था, इलेक्ट्रॉन पे। और इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना था आपका, 1.6 into ten raise to power minus nineteen coulomb. ये आपने ध्यान रखना है, इलेक्ट्रॉन पे चार्ज और proton पे चार्ज दोनों कैसे होते हैं, बिल्कुल सेम होते हैं, ठीक है। और एक्सपेरिमेंट करे गए, हर केस में ई बाई एम की वैल्यू निकाली गई। जो हाइड्रोजन गैस के केस में ई बाई एम की वैल्यू है, मतलब जो पॉजिटिवली चार्ज बॉडी है उसके चार्ज और उसके भार, इसका जो रेशियो आया वो कितना आया, 9.58 into ten raise to power four coulomb per gram. Okay, इसके बाद हम चार्ज और चार्ज बाय मास के रेशियो को डिवाइड करेंगे, वहाँ से हमारा मास निकल जाएगा, ठीक है। तो mass of the this particle कैसे कैलकुलेट होगा, M is equal to E, E क्या आपका चार्ज जो अभी हम बताया था आपको 1.6 into ten raise to power minus nineteen है ये, ten raise to power minus nineteen, और ई बाई एम अभी लिखा था 9.58 into ten raise to power four coulomb per gram. Okay, इसको आप कैलकुलेट करोगे तो ये मास आएगा आपका 1.67 into ten raise to power minus twenty four gram. ये मास है आपका proton का, ये वैल्यू आपने याद रखनी है। एक्सपेरिमेंट चाहे याद रहें या ना रहें, लेकिन इलेक् अब तक डिस्कवरी हो चुकी थी इलेक्ट्रॉन्स की और प्रोटॉन्स की। हमें ये पता चल गया था कि एटम में एक पॉजिटिवली चार्ज बॉडी प्रेजेंट है proton, और एक नेगेटिवली चार्ज बॉडी प्रेजेंट है इलेक्ट्रॉन। जब इनकी मदद से हमने एटम का कैलकुलेट करा एटॉमिक मास, जो कि मेनली किसके कारण होता है, प्रेजेंट ऑफ proton के कारण। तो जो एक्चुअल जो मास आ रहा था, जो एटॉमिक मास एक्चुअल आ रहा था, वो बहुत ज़्यादा आ रहा था। किससे? जब हमने किसकी टर्म पे कैलकुलेट करा, proton के टर्म पे कैलकुलेट किया। तो इसका मतलब ये है कि एटम के अंदर एक बॉडी और प्रेजेंट है, एक पार्टिकल और प्रेजेंट है, क्योंकि तभी जो एक्चुअल मास है वो मास ऑफ proton से ज़्यादा आ रहा था। तो इसके लिए चैडविक एक साइंटिस्ट था, 1932 में उसने एक्सपेरिमेंट किया। एक्सपेरिमेंट में उसने क्या किया, उसने लाइट एलिमेंट्स ले लिए, जैसे आपका बेरिलियम।
और उस पर बम्बार्डमेंट करवाई उसने कौन से पार्टिकल्स की? अल्फ़ा पार्टिकल्स की। तो जब अल्फ़ा पार्टिकल की बम्बार्डमेंट की गई बेरिलियम या फिर दूसरे हल्के एलिमेंटों पर, तो उसने देखा कि एक पार्टिकल नया प्रोड्यूस हो रहा है जिस पे कोई भी चार्ज प्रेजेंट नहीं है, नो चार्ज। और जो इसका मास था वो लगभग इक्वली था किसके? proton के। तो इस पार्टिकल को नाम दिया गया neutron.